हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं INGLE AND SONS और इस वीडियो में हम बात करेंगे K 7 टोटल सिक्योरिटी ANTIVIRUS के बारे में। हम काफ़ी वीडियो से देखते आ रहे हैं और इस वीडियो में हम जानेंगे। उसके पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसके पहले हमने anti antivirus and anti spyware, firewall, anti spam, web protection, device protection और इन सब के बारे में बातें की हैं। अगर आपको लगता है कि आपको टोटल सिक्योरिटी की हर एक सेटिंग्स के बारे में पता होना चाहिए तो आप हमारे प्रीवियस वीडियोस को एक्सेस कर सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि ANTIVIRUS से संबंधित बहुत डिटेल में इंफॉर्मेशन हम प्रोवाइड कर सकते हैं और करते आ रहे हैं। तो चलिए बात करते हैं आज के इस वीडियो में। हम टूल्स में क्लिक करेंगे। टूल्स में क्लिक करने के बाद ये जो छः टैब हैं इसके बारे में हम आपको बात करेंगे अभी। तो USB VACCINATION है सबसे पहले। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपकी USB को आप जैसे इंटर करेंगे उसको ये वैक्सीनेट करेगा। ये देखिए, जैसे मैंने USB को इंटर किया है, इंटर करने के बाद ये इसे वैक्सीनेट कर रहा है। वैक्सीनेट कर रहा है मतलब क्या है कि जैसे कि हम अभी कोविड के वैक्सीन्स ले रहे हैं ना, है ना, तो वैसे ही ये वैक्सीनेट कर रहा है, उसको इसके अंदर वैक्सीन डाल रहा है कि उसमें कोई भी वायरस ना घुसे। तो ये एक चीज़ होती है। तो ये कब तक वैक्सीनेट करेगा आ, ये पता नहीं। आ, चलो वेट ही करते हैं, है ना, वैक्सीनेशन का इसका वेट करते हैं। ये ज़्यादा समय तक वैक्सीनेट नहीं करेगा क्योंकि ज़्यादा डेटा उसमें नहीं है। जितना डेटा आपके पेन ड्राइव में है आ, उतने समय तक ये इसे स्कैन करेगा और उसके बाद इसे वैक्सीनेट कर देगा। वैक्सीनेट करने के बाद क्या मैसेज देता है, इसी के लिए हम यहाँ पर अभी थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे। ओके, वैक्सीनेशन कंप्लीट हो चुका है, scan completed, no virus, spyware और अदर रिस्क वेयर फाउंड, कुछ भी नहीं मिला है। 619 फाइल फाउंड हुई है, उसमें से 611 इसने स्कैन की है और एक बूट सेक्टर को स्कैन किया है, तो इससे कुछ भी नहीं मिला है। जो अगर यहाँ पर मिलता तो यहाँ पर क्वारंटाइन है, आप उसे क्वारंटाइन में भी भेज देते हैं, डिलीट भी कर देते हैं, क्लीन भी कर देते हैं और एक्सक्लूड भी कर देते हैं। एक्सक्लूड तो वैसे कौन करता है वायरस को, अब वैसे हम क्लीन, डिलीट और क्वारंटाइन बहुत ही गुस्से में हैं तो हम उसे डिलीट कर देते हैं, क्लीन कर देते हैं, लेकिन आप क्वारंटाइन भी कर सकते हैं। क्वारंटाइन का मतलब ये है कि ख़तरा आपके साथ है लेकिन वो आपका कुछ भी नहीं कर सकता, है ना। क्वारंटाइन जैसे कि हम 7 दिन 15 दिन क्वारंटाइन हो रहे हैं ना, तो हम अपना वायरस वहाँ पर छोड़ के आ रहे हैं, है ना। ह्यूमन बींग्स के लिए वैसे नहीं है, लेकिन चलो ये को कोविड नाइन्टीन आ गया तब से क्वारंटाइन का जो टैब है, क्वारंटाइन का जो वर्ड है, ये बहुत फेमस हो गया है। पहले ये एंटीवायरसेस में ही होता था, तो एंटीवायरसेस में तो शुरू से ही है क्वारंटाइन। तो क्वारंटाइन का मतलब यह है कि वो वायरस उसके अंदर चला जाएगा उस रूम में, उसके बाद वो कभी लाइफ में वापस नहीं आएगा। जब ANTIVIRUS आपका ख़त्म हो जाएगा, अनइंस्टॉल कर देंगे, उसके साथ साथ वो जो वायरस है वो भी चला जाएगा उस क्वारंटाइन के साथ साथ में, ख़त्म हो जाएगा वो, तो उसे बोलते हैं क्वारंटाइन। ठीक है, क्वारंटाइन बहुत अच्छा और बहुत स्ट्रॉन्ग वर्ड होता है। चलो आ, तो ये है, आप वैक्सीनेट इस तरह से कर सकते हैं। आ, उसके बाद इसे क्लोज़ कर देते हैं। उसके बाद ये secure delete है, आप आ, चाहते हैं कि कोई फ़ाइल आपकी डिलीट नहीं हो रही है तो आप क्विक मोड में जाके उस फाइल का एड्रेस ले सकते हैं, या फिर ये ऐड फाइल में क्लिक करके आप उसे कर सकते हैं। मैं मान लो कि एन आर, ये मेरा पहला पहले जो ANTIVIRUS था उसको मैं डिलीट करना चाहता हूँ, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये समझते हैं अभी मेरे पास कोई भी ऐसी फ़ाइल नहीं है जो डिलीट नहीं हो रही है, तो मैं इसे ही डिलीट करके आपको दिखा देता हूँ। तो मैंने ये जो फाइल है ये यहाँ पर ले ली है और इसे मैं अभी रिमूव करना चाहता हूँ, या फिर डिलीट करेंगे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसे डिलीट कर देंगे, यहाँ से भी वो हट जाएगी। देखिए हट चुकी है। तो ये है, मान मेरा कहने का मतलब ये है कि वो फाइल जो आपके सिस्टम से डिलीट नहीं हो रही है नॉर्मल डिलीट प्रोसेस से, तो वो यहाँ से ANTIVIRUS से वो डिलीट हो जाएगी, ठीक है। तो उसी लिए है ये secure secure delete. उसके बाद ये विंडोज़ टेम्पररी फाइल क्लीनर है, यहाँ पर स्टार्ट क्लीनिंग पर क्लिक करेंगे तो ये जो टेम्परेरी फाइल्स है वो सारी फाइल्स यहाँ से क्लीन हो जाएगी, ठीक है। वैसे आप टेम्पररी फाइल्स को रन में जाके इस दूसरे तरीके से भी क्लीन करते हैं, है ना। ये देखिए प्रीफिक्स टेम्पररी हम डालते हैं ना, यहाँ से इस तरह से भी हम टेम्पररी फाइल्स को डिलीट करते हैं, ओके। तो ये भी तरीका है, लेकिन ANTIVIRUS के थ्रू अगर आप करेंगे तो बहुत ही अच्छे से वो फाइल्स डिलीट हो जाती है, ओके। मैं फ़िलहाल इसे कैंसिल कर देता हूँ क्योंकि हमने आगे की प्रोसेस को भी आ, करना है, ठीक। ओके, क्लोज़ कर दिया है। उसके बाद कंप्यूटर को TUNE-UP अगर आप करना चाहते हैं तो TUNE-UP भी कर सकते हैं। कंप्यूटर को TUNE-UP मतलब क्या है कि उसे क्या करेगा, ये TUNE-UP कर देगा, मतलब इसकी स्पीड बढ़ाएगा। देखिए ट्यूनिंग अप हो रहा है कंप्यूटर, ठीक है। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये क्या क्या ट्यूनिंग, ये देखिए पूरा TUNE-UP कर दिया। आप रिस्टार्ट करने के लिए बोल रहा है, तो अभी हम रिस्टार्ट नहीं करेंगे, बाद में करेंगे। उसके बाद इंटरनेट एक्सप्लोरर की जो हिस्टोरी है उसे क्लीन करना चाहे आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, <clears throat> ठीक है। जो भी हिस्टोरी यहाँ पर आती है, वैसे हमने अभी थोड़ी देर पहले टेम्परेरी फाइल को क्लीन किया था, तो जैसे आप यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो जो इंटरनेट की जो ब्राउजिंग हिस्टोरी है उसके साथ में हो सकता है कोई अटैचमेंट आपके सिस्टम में आके अभी बैठा हो, या फिर कोई कोड, स्क्रिप्टेड कोड आया हो और दूसरे कोड का इंतज़ार कर रहा हो, दूसरी स्क्रिप्ट का इंतज़ार कर रहा हो, जब वो इकट्ठे हो जाएंगे तो एक वायरस आपके सिस्टम में तैयार हो जाए, तो ऐसा भी हो सकता है। तो उन चीज़ों को अभी ये सारी की सारी चीज़ों को क्लियर कर रहा है। तो आप IE के ज़रिए, यानी कि इंटरनेट एक्सप्लोरर या टैब के ज़रिए आप इन सबको क्लीन कर सकते हो। देखिए क्लीनिंग यूआरएल हिस्टोरी हो चुकी है, क्लीनिंग यूआरएल कैचीज क्लीन हो रही है और उसके बाद रजिस्ट्री एंट्री क्लियर हो रही है। तो ये सारी चीज़ों को आप क्लीन कर सकते हैं।
ओके, ये सक्सेसफुली हो चुका है, इसे हम क्लोज़ करेंगे। और टेम्पररी क्लीनर भी है, इंटरनेट एक्सप्लोरर, गूगल क्रोम, ये सारी चीज़ें हैं। टेम्पररी क्लीनर जो कि टेम्पररी फाइल जिसके अंदर होती है, यहाँ पर क्लिक करके आप उन टेम्पररी फाइल्स को भी आ, क्ली, आ, क्लीन कर सकते हैं जो थोड़ी देर पहले हमने किया था। तो यहाँ पर भी क्लीन होने के बाद इस तरह से सक्सेसफुल का मैसेज आ जाता है। ओके, यहाँ पर हमने टूल्स के बारे में देखा, अपडेट के बारे में आपको पता ही है, आप अपडेट को रन कर सकते हैं, कॉन्फ़िगर अपडेट को कर सकते हैं। अगर आपको अपडेट कराना है, वैसे रन अपडेट नाउ पर क्लिक करेंगे, जिसके पास भी ANTIVIRUS है K 7 टोटल सिक्योरिटी, यहाँ पर क्लिक करके आप उसे अपडेट कर सकते हैं। ओके, और उसके बाद कॉन्फ़िगर अपडेट पर क्लिक करने के बाद उसे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं कि कब कब आपको अपडेट करना है। ऑटोमेटिकली चेक फॉर अपडेट यहाँ पर क्लिक है, use internet only, use internet if not present K seven local update server वगैरह, ये सारी चीज़ें हैं। तो आप यूज़ इंटरनेट का इस्तेमाल करेंगे। Access internet through proxy server ये करने की ज़रूरत नहीं है, आप ऑटोमेटिकली अपडेट के लिए सिर्फ यहीं पर चेक करके रखेंगे, ओके करके रखेंगे। तो ये कॉन्फ़िगरेशन हो गया है। उसके बाद स्कैन में जाएंगे तो quick scan है, quick scan में आपके सिस्टम को quick scan किया जाएगा। तो ये देखिए बहुत ही स्पीड से इसने स्कैन किया है, वन एटी फोर फाइल्स को स्कैन किया है, फाउंड हुई है और इतना ये स्कैन किया है। आ, उसके बाद में ये quick scan है, कस्टम स्कैन है। आपको कस्टम मतलब कौन सा फोल्डर स्कैन करना है। फॉर एग्जांपल मैं इस फोल्डर को स्कैन करना चाहता हूँ और यहाँ पर मैं चेक करूँगा और उसके बाद स्टार स्कैन पर क्लिक करूँगा तो ये कस्टम स्कैन हो गया, सिर्फ ये उसी फोल्डर को स्कैन कर रहा है अभी, ठीक है। तो इस तरह से होता है। आ, इसे हम मिनिमाइज़ कर देंगे। कस्टम स्कैन हो गया है। उसके बाद कंप्लीट स्कैन में तो आपके पूरे सिस्टम को कंप्लीट स्कैन करता रहेगा ये। हमने दो तीन टैब को ऑटोमेटिकली ऑन किया है, तो अभी हमारे जो डाइवर्ट है हो चुके हैं हम दूसरी जगह पे। रूट किट स्कैन है, रूट किट स्कैन को अगर आप क्लिक करेंगे वही recommended you close all active applications, ठीक है। रूट किस रूट किट स्कैन के लिए सारे जितने भी एप्लीकेशंस है वो बंद करने होते हैं। उसके बाद रूट किट स्कैन ये बहुत जड़ से स्कैन कर लेता है, तो यही है उसका जड़ से स्कैन करने के लिए होता है root kit scan. Please wait until the scan has complete before processing to use your system again, ठीक है। तो ये इस तरह से है, बहुत ही अच्छा स्कैन है ये। इसे मैं नहीं चाहता अभी क्योंकि मेरा रिकॉर्डिंग बंद हो जाएगी फिर, ठीक है। तो आप इस तरह से कर सकते हैं। वाईफाई एडवाइज़र है और आपके वाईफाई एडवाइज़र पर क्लिक करेंगे तो कौन सा वाईफाई आपके साथ अटैच है। कभी-कभी वाईफाई के थ्रू भी थ्रू भी आपको लगता है कि फ्री वाईफाई मिल रहा है और इधर से आ, आप बहुत स्पीड से डेटा को एक्सेस कर रहे हैं, दस एम बी पर सेकंड है ना, पंद्रह एम बी पर सेकंड, सात एम बी पर सेकंड, लेकिन आपको ये नहीं पता, आप तो वो मज़े ले रहे हो, लेकिन आपको ये नहीं पता कि उस डेटा के साथ साथ आपके सिस्टम के साथ भी छेड़खानी हो रही है। तो इस तरह से वाईफाई को आइडेंटिफाई करने में ये टैब आपको मदद करता है। ये आपको बता देता है कि कौन सा वाईफाई आपके सिस्टम के साथ कनेक्टेड है।
ठीक है, ऑथेंटिकेशन उसका टाइप बताएगा, इंक्रिप्शन टाइप बताएगा और उसके बाद उसका आईपी एड्रेस भी बताएगा। ठीक है, तो आईपी एड्रेस से भी आप पता लगा सकते हो कि आप सिक्योर्ड हैं या नहीं हैं, इन सब चीज़ों से चीज़ों को कंपेयर करने के बाद। तो ये था टोटल सिक्योरिटी K 7 ANTIVIRUS जो कि इंडिया का बना हुआ है। बहुत अच्छे से उसने टैब्स को डिस्कवर किया है और अच्छे से हम अपनी सिस्टम को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियोस में हम बात करेंगे किसी और ANTIVIRUS के बारे में बात करेंगे, उनके सेटिंग्स के बारे में बात करेंगे और K 7 ANTIVIRUS जिस भी भाई के सिस्टम में है, अगर वो एक्सेस करना नहीं जानते हैं तो हमारे इस वीडियोस को रेफ़र कर सकते हैं। अगर आपके नॉलेज नॉलेज में कोई ऐसा भाई है कि आपका मित्र है जो K 7 ANTIVIRUS यूज़ करता है लेकिन उसे एक्सेस करना नहीं आता है, तो आप ये वीडियो उन्हें रेफ़र भी कर सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसी तरह की बहुत ही डिटेल में इंफॉर्मेशन हम आपके लिए लाते रहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार, टेक केयर।